नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे libreoffice के इम्प्रेस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके पेपर में ज़रूर पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि libreoffice में पावर पॉइंट को किस नाम से जानते हैं, जिसमें हमारे पास ऑप्शन है इम्प्रेस, या ऑप्शन बी है कैल्क, या ऑप्शन सी हमारा राइटर, या इनमें से किसी भी नाम से नहीं जानते हैं। तो libreoffice में हम लोग पावर पॉइंट को जानते हैं इम्प्रेस के नाम से जानते हैं। तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा वो ए ऑप्शन हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। libreoffice impress में प्रेजेंटेशन में डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट कौन सी होती है? ऑप्शन है आपके पास टाइटल की केवल होती है, ऑप्शन बी है कंटेंट की केवल स्लाइड होती है आपके पास, या ऑप्शन सी है टाइटल और कंटेंट दोनों की होती है, या टाइटल या जिसमें फोर कंटेंट होते हैं। तो दोस्तों अगर हम libreoffice में जाते हैं तो यहाँ पे देखिए जो डिफ़ॉल्ट स्लाइड है पहली तो आपकी है टाइटल की हो गई और जो दूसरी स्लाइड हमारे पास है वो कंटेंट की हो गई। तो इसमें हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो टाइटल और कंटेंट दोनों की हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि इम्प्रेस में टेक्स्ट बॉक्स को इंसर्ट कराने की शॉर्टकट की क्या होती है। तो अब हम लोग libreoffice impress में चलते हैं। अगर हम यहाँ पे कोई एक नई स्लाइड लेते हैं और नई स्लाइड के बाद हमने इसको ब्लैंक कर दिया, अब मुझे यहाँ पे कुछ टाइप करनी है वो भी टेक्स्ट के बॉक्स के रूप में, तो आपको यहाँ पे आना पड़ेगा इंसर्ट वाले ऑप्शन पे और यहाँ पे देखिए लिखा है टेक्स्ट बॉक्स और जिसकी शॉर्टकट की यहाँ पे लिखी है एफ टू, यानी कि अब आप यहाँ पे कोई भी बॉक्स बनाकर टाइप कर सकते हैं इसमें कुछ भी। तो इसके लिए यहाँ पे जो शॉर्टकट थी वो होगी यहाँ पर एफ टू, यानी कि एफ टू बटन से आप टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करा सकते हैं। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा कह रहा है कि libreoffice impress में फाइल का एक्सटेंशन नेम क्या होता है। हमारे पास ऑप्शन है dot O D T, option B है डॉट ओ डी पी, या ऑप्शन सी है डॉट पी पी टी, या इनमें से कोई भी नहीं। तो libreoffice impress में जो फाइल का एक्सटेंशन नेम होता है वो होता है डॉट ओ डी पी। तो ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पर सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा कह रहा है कि इम्प्रेस में न्यू स्लाइड इंसर्ट कराने की शॉर्टकट की क्या होती है, जिसमें हमारे पास ऑप्शन है control plus M, option B है alt plus M, option C है control plus shift plus M और ऑप्शन डी है control plus alt plus M. तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे वर्क कर रहे हैं और अब मुझे यहाँ पे कोई दूसरी स्लाइड इंसर्ट करानी है तो इसके लिए आपको प्रेस करना होगा कंट्रोल के साथ एम वाली बटन, जिससे आपकी नई स्लाइड इंसर्ट होती जाएगी। जितने बार आप प्रेस करेंगे आपकी नई स्लाइड यहाँ पर आती जाएगी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कंट्रोल प्लस एम। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। इम्प्रेस में स्लाइड शो कराने की शॉर्टकट की क्या होती है? ऑप्शन है हमारे पास shift plus F five, option B है एफ टू बटन, या ऑप्शन सी है एफ फाइव, या ऑप्शन डी है शिफ्ट के साथ एफ टू।
तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एफ फाइव, यानी कि जो भी आपने प्रेजेंटेशन बनाई होगी यहाँ पे, अब आपको उसको स्लाइड शो करके दिखानी है तो आपको नॉर्मली यहाँ पे केवल एफ फाइव बटन प्रेस करनी होगी। तो अब यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो होगा एफ फाइव। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि इम्प्रेस में टेबल ऐड कर सकते हैं, अब इसमें सही है या गलत, आइए इसे हम लोग चेक करते हैं। जब हम लोग दोस्तों इंसर्ट वाले मेनू पर आएंगे, अब यहाँ पे देखिए लिख कर आ रहा है टेबल ऑप्शन। अब हमसे पूछा है नंबर ऑफ कॉलम, कितने कॉलम आप चाहते हैं, और नंबर ऑफ रो, जितने भी आप रो चाहते हैं। और जैसे ही आप ओके करेंगे तो यहाँ पे एक टेबल आपकी बनकर आ जाएगी। तो यानी कि हम लोग libreoffice impress में टेबल को ऐड कर सकते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रू, यानी कि ऐड हो सकती है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। इम्प्रेस में कमेंट इंसर्ट कराने की शॉर्टकट की क्या होती है? ऑप्शन है हमारे पास alt plus shift plus C button, या कंट्रोल प्लस शिफ्ट या सी बटन, या ऑप्शन सी है कंट्रोल प्लस सी केवल बटन, या control plus alt plus C button. आइए इसे पहले हम लोग देखते हैं। दोस्तों मान लीजिए अगर हमने यहाँ पे कुछ भी टाइप किया हुआ है और अब मुझे इसको कमेंट के तौर पे दिखाना है, तो इसके लिए या तो आप इंसर्ट पे जाएंगे और यहाँ पे देखिए कमेंट ऑप्शन आ रहा है जिसकी शॉर्टकट की भी दी है कंट्रोल प्लस अल्ट प्लस सी। जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कमेंट का, जिसमें आप कुछ भी कमेंट टाइप कर सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर अब हो जाएगा हमारा कंट्रोल प्लस अल्ट प्लस सी। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा कह रहा है कि स्लाइड ट्रांजिशन को हटाने के लिए हम लोग किस विकल्प का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन है हमारे पास नन ट्रांजिशन का, या वाइप ट्रांजिशन का, या स्प्लिट ट्रांजिशन का, या नन ऑफ एबव। तो अगर आपने कोई अपने प्रेजेंटेशन में कोई ट्रांजिशन का यूज़ किया है तो उसे हटाने के लिए आप लोग नन ट्रांजिशन का यूज़ करेंगे, जिससे जो भी ट्रांजिशन हमारी लगी होगी वो वहाँ से रिमूव हो जाएगी। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। libreoffice impress में जो मैक्सिमम जूम साइज होता है वो कितना होता है, जिसमें हमारे पास ऑप्शन है three hundred percent, option B है three thousand percent, option C है फोर हंड्रेड परसेंट और ऑप्शन डी हमारे पास फाइव हंड्रेड परसेंट। दोस्तों libreoffice अगर राइटर की बात करें तो उसमें जो हमारा जूम साइज मैक्सिमम होता है वो सिक्स हंड्रेड परसेंट होता है, और libreoffice calc की बात करें तो उसमें हमारा जो मैक्सिमम जूम होता है वो फोर हंड्रेड परसेंट होता है, और इम्प्रेस में हमारा जो हाईएस्ट जूम होता है वो होता है थ्री थाउजेंड परसेंट। तो इसमें ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। libreoffice impress में मिनिमम जूम साइज कितना होता है? ऑप्शन हमारे पास है ten percent, five percent, twenty percent and fifteen percent. अगर हम लोग libreoffice Writer की बात करें तो उसमें हमारा जो मिनिमम जूम होता है वो ट्वेंटी परसेंट होता है, और कैल्क की बात करें libreoffice के तो उसमें भी हमारा जो मिनिमम जूम होता है उसमें भी ट्वेंटी परसेंट होता है, लेकिन libreoffice impress में जो मिनिमम जूम होता है वो हमारा फाइव परसेंट होता है। तो इसलिए इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि इम्प्रेस में एक स्लाइड में मैक्सिमम कितने व्यू जोड़े जा सकते हैं। ऑप्शन हमारे पास है फोर, टू या टेन या सिक्स। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ए हो जाएगा, यानी कि फोर व्यू ऐड करे जा सकते हैं इम्प्रेस में। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इम्प्रेस में मेनू बार कितने होते हैं? तो अब हम लोग चेक करते हैं इम्प्रेस के मेनू बार। अब अगर हम libreoffice में आते हैं तो हमारे देखिए यहाँ पे फाइल है, एडिट है, व्यू है, इंसर्ट है, फॉर्मेट स्लाइड, तो ये हमारे मेनू बार होते हैं। अब अगर इन्हें हम काउंट करेंगे तो यहाँ पे ये टोटल हमारे पास टेन है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दस मेनू बार हमारे libreoffice impress में होते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number fourteen. LibreOffice Impress में डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज कितना होता है? ऑप्शन हमारे पास ट्वेल्व, इलेवन, टेन या एटीन। अगर हम libreoffice में जाते हैं और यहाँ पे जब हम चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन लिख कर आ रहा है एटीन, यानी कि अभी मैंने ना ही फॉन्ट साइज़ को बढ़ाया है और ना ही हमने यहाँ पे कम किया, यानी कि जैसे ही आप libreoffice ओपन करोगे तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट पे वहाँ फॉन्ट साइज एटीन ही दिखाई देगा। तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा एटीन हमारा डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज़ होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। libreoffice impress में वीडियो फाइल को ऐड किया जा सकता है, क्या ये सही है या गलत है? अगर हम libreoffice में आते हैं, यहाँ पे देखिए इंसर्ट मेनू पे आते हैं। अब देखिए यहाँ पे दूसरा ही ऑप्शन लिखा ऑडियो और वीडियो, यानी कि libreoffice में हम लोग ऑडियो और वीडियो को ऐड करा सकते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो सही है, यानी कि ऐड करी जा सकती है वीडियो की फाइल को। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रेजेंटेशन के स्लाइड शो से बाहर निकलने के लिए किस की का प्रयोग करते हैं? इंटर बटन या एस्केप बटन का, या अल्ट के साथ एफ फोर या कंट्रोल के साथ एफ फोर। अगर आपने अपनी प्रेजेंटेशन को स्लाइड शो पे कर रखा है तो इसके लिए आपको एस्केप बटन प्रेस करनी होगी, जिससे आप स्लाइड शो से बाहर आ जाएंगे। तो इसका सही आंसर होगा एस्केप बटन। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ। इम्प्रेस में स्लाइड सॉर्टर किस मेनू में पाया जाता है? क्या वो फाइल में पाया जाता है या इंसर्ट में पाया जाता है या एडिट में या व्यू में? तो हमारा जो सही आंसर होगा वो व्यू में हमारा स्लाइड सॉर्टर पाया जाता है। यानी कि जब हम लोग व्यू टैब पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए लिख कर आ रहा है स्लाइड सॉर्टर। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन की तरफ। libreoffice impress में अधिकतम फॉन्ट साइज कितना होता है? Two hundred percent, two hundred sorry, five hundred, nine ninety eight point nine या नाइन डबल नाइन पॉइंट नाइन। तो अधिकतम फॉन्ट साइज आप लोग नाइन नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन रख सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। libreoffice impress में स्लाइड का नाम नहीं बदल सकते हैं, क्या ये सही है या गलत है? तो इसका जो आंसर होगा वो फॉल्स होगा, क्योंकि हम लोग नाम स्लाइड का बदल सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, twenty question. LibreOffice Impress में फोटो एल्बम बना सकते हैं, क्या ये सही है या गलत है? तो हमको बना सकते हैं, तो इसका जो आंसर होगा सही होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में, सब्सक्राइब भी करें। Thank you दोस्तों।